प्यारे विद्यार्थियों, मैं Ashok Chhachhia, assistant professor political science, LBS government college Kotputli. बच्चों, मैं आपको पढ़ा रहा था भारतीय संसद की संवैधानिक स्थिति। इससे आगे का टॉपिक में मैं आपको बताऊंगा कि भारतीय संसद, यह सत्य है कि हमारी संसद की शक्तियों का क्षेत्र लिखित संविधान एवं सर्वोच्च न्यायालय के न्यायिक पुनरावलोकन के अधिकार द्वारा प्रतिबंधित किया गया है, किंतु इसका यह अभिप्राय नहीं है कि संसद केवल अनुमोदन करने वाली एवं प्रचार करने वाली संस्था मात्र बन गई है। वस्तुतः भारत में संसद वह संसद मात्र बन गई है। वस्तुतः भारत में संसद का संसद यह वह नींव है जिस पर हमारे लोकतंत्र की भव्य इमारत खड़ी है। संसद वह स्रोतस्विनी है जो हमारी अविरल, निर्मल और उन्मुक्त धारा से भारतीय लोकतंत्र के हर क्षेत्र को सींचती है, जिससे राष्ट्र को पोषण मिलता है। संसद हमारे देश का एक ऐसा केंद्र बिंदु है जहाँ जनता की आत्मा का वास है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के शब्दों में, संसद एक दल की नहीं, एक द, ए, संसद एक दल की नहीं, एक बल की नहीं, किंतु सभी की है और इसलिए यह सार्वभौम है। यदि तुलनात्मक दृष्टि से देखा जाए तो भारतीय संसद की शक्तियाँ अन्य संघीय व्यवस्थापिकाओं से अधिक हैं। इसका एक मिनट बच्चों, थोड़ा ये हट गया। यदि तुलनात्मक दृष्टि से देखा जाए तो भारतीय संसद की शक्तियाँ एवं संघीय व्यवस्थापिकाओं से अधिक हैं। अमेरिकी कांग्रेस तथा ऑस्ट्रेलियन संसद राज्य संबंधी विषयों पर कानून निर्माण नहीं कर सकती, जबकि भारतीय संसद को विशिष्ट परिस्थितियों में राज्य के लिए कानून निर्माण का अधिकार है। निष्कर्षतः कार्य एवं शक्ति के दृष्टिकोण से भारतीय संसद को की स्थिति संसदीय प्रभुता तथा न्यायिक सर्वोच्चता के मध्य की है। दोनों ही प्रकार की शक्तियों से संविधान निर्माताओं ने संसद की स्थिति की सुरक्षा की है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने के अनुसार संसद की अपनी संप्रभुता इसी में निहित है कि वह अपने और जनता के अधिकारों के बीच न अधिकारों के में भेद न करे। यदि प्रजातंत्र को अस्थिर और सफल बनाना है तो संसद को अपने अधिकारों की रक्षा के साथ साथ प्रजा की प्रजा की आवाज़ सुनने को भी सदा तैयार रहना चाहिए। <coughs> सॉरी। तो इस तरह से भारतीय संसद की स्थिति को हमने देखा। भारतीय संविधान विधायी से अस्थायी संसद और गवर्नर भारत की प्रथम निर्वाचित संसद तक की विकास यात्रा, यानी हमारी संसद की विकास यात्रा कैसे, कब से भारतीय संविधान सभा यानी विधायी से अस्थायी संसद और स्वतंत्र भारत की प्रथम निर्वाचित संसद की जो स्थायी यात्रा है, उसके बारे में मैं बच्चों आपको कुछ बताऊंगा। भारत की संविधान निर्मात्री सभा को वो कार्य प्रमुख रूप से करने थे। पहला, नए संविधान का निर्माण तथा दूसरा, नई संसद के गहन तक राष्ट्रीय व्यवस्थापिका संसद के रूप में कार्य करना। जब दूसरा, जब संविधान सभा की साधारण विधि निर्माण के लिए बैठक होती थी, तब उसे संविधान तथा संविधान सभा का विधायी एक अथवा संविधान सभा विधायी कहते थे, जिसका सभापतित्व स्पीकर करता था और वह देश के केंद्रीय विधानमंडल के रूप में कार्य करती थी। नेक्स्ट, उनतीस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को, उनतीस जनवरी उन्नीस सौ उनतीस जनवरी सॉरी उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को मावलंकर समिति के प्रतिवेदन पर विचार करने के पश्चात संविधान सभा ने संकल्प किया कि संविधान निर्माण निकाय के रूप में सभा के सभा के कार्य और डोमिनियन विधानमंडल के रूप में उसके कार्य में स्पष्ट भेद किया जाए और अब सभा डोमिनियन विचारधारा के रूप में कार्य करे तो उसकी अध्यक्षता के लिए एक अध्यक्ष के चुनाव हेतु उपबंध किया जाए। नेक्स्ट है संविधान सभा यानी विधायी की एक अलग निकाय के रूप में बैठक 17 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को संविधान सभा के प्रेसिडेंट डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की अध्यक्षता में हुई थी। जीवी मावलंकर इस बैठक में संविधान संविधान सभा यानी विधायी के विधिवत निर्वाचित अध्यक्ष घोषित किए गए थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद पीठ के राज, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद अध्यक्ष पीठ से उठ गए और तब अध्यक्ष मावलंकर के ने वह स्थान ग्रहण किया। नेक्स्ट 26 जनवरी 1950 को स्वतंत्र भारत के गणराज्य का संविधान लागू हो जाने से संविधान सभा भारत की अस्थायी अंतरिम संसद बन गई और वयस्क मताधिकार के आधार पर प्रथम आम चुनावों के पश्चात नए संविधान के उपबंधों के अनुसार संसद का गठन होने तक इसी प्रकार कार्य करती रही। तो इस प्रकार से बच्चों आपने देखा कि किस तरह से हमारी संसद यानी संविधान निर्मात्री सभा यानी संविधान सभा से अस्थायी संसद और स्वतंत्र भारत की प्रथम संसद किस प्रकार से अस्तित्व में आई, इस सब चीज़ का हमने आज अध्ययन किया है। तो नेक्स्ट बच्चों फिर कभी जैसे कल हम पढ़ेंगे भारतीय संसद के कार्य एवं शक्तियाँ, यानी संसद के क्या कार्य हैं और क्या शक्तियाँ हैं। धन्यवाद।